स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल technicaldelight में। दोस्तों उम्मीद करते हैं आप सभी लोग जहां भी होंगे अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बिंदास होंगे। तो दोस्तों यहाँ पे वैकेंसी है pgcil की, Powergrid Corporation of India Limited। इसकी वैकेंसी आई हुई है किसकी, डिप्लोमा वालों के लिए और बीटेक वालों कैंडिडेट्स के लिए। Engagement of experience personnel of a contract basis, ये 15/11 का नोटिस है, आप यहाँ देख सकते हैं। तो ये एक्सपीरियंस बेसिस वैकेंसी है। पहली बात मैं आपको ये बता दूँ, पावर ग्रिड क्या है कि एक महारत्न पीएसयू सेक्टर है जिसमें कैटेगरी बेसिस वैकेंसी दी गई है जो 24 मंथ यानी 2 साल का पीरियड रहने वाला है। 2 ईयर का आपका पीरियड रहेगा कॉन्ट्रैक्ट का आपका। तो इसमें देखिए, इसमें फील्ड इंजीनियर की जो पोस्ट है ये बीटेक वाले कैंडिडेट्स के लिए 208, 209, 210, 211 एंड 212। तो देखिए इलेक्ट्रिकल के लिए है ये पोस्ट है जिसमें टोटल 50 सीटें अवेलेबल हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन के लिए 15 सीटें हैं। उसी तरह फील्ड इंजीनियर आईटी वालों के लिए 15 सीटें हैं। फील्ड सुपरवाइजर, ये फील्ड सुपरवाइजर वाली जो पोस्ट है ये है डिप्लोमा वाले कैंडिडेट्स के लिए, तो इसमें कितनी 480 पोस्ट हैं। Field supervisor electronics and communication के लिए 240 पोस्ट हैं। इस तरीके से टोटल सीट्स यहाँ पे अवेलेबल हैं। उसके बाद अगर बात करें यहाँ पे फील्ड इंजीनियर के लिए, इलेक्ट्रिकल के लिए आप यहाँ देख सकते हैं ये पीडब्ल्यूडी एंड कैटेगरी वाइज इनका जो हैंडीकैप्टेड होते हैं उनके लिए दिया गया क्राइटेरिया। फिर उसके बाद अपर एज लिमिट की अगर बात करें तो 29 साल आपकी एज लिमिट होनी चाहिए और एज रिलैक्सेशन आपका कैटेगरी वाइज रहने वाला है यहाँ पे। उसके बाद फील्ड इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के लिए देखिए क्वालिफिकेशन क्या है, बीटेक होना चाहिए रिस्पेक्टिव ब्रांच में या बीएससी होनी चाहिए इंजीनियरिंग में उस रिस्पेक्टिव डिसिप्लिन में। यहाँ पे ब्रांचेस दी गई हैं। फील्ड का एक्सपीरियंस शुड है 1 ईयर पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस होना चाहिए। Construction, testing, commissioning and O and M in rural electrification distribution management system, sub transmission, transmission lines and sub stations में। उसी तरीके से देखिए यहाँ पे name of a post electronics and communication, same criteria, एक साल का आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए। आईटी वालों के लिए भी सेम क्राइटेरिया, एलिजिबिलिटी बीटेक होनी चाहिए आपकी। उसी तरीके से फील्ड सुपरवाइजर के लिए देखिए आप यहाँ पे डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल होना चाहिए और क्या होना चाहिए, हायर क्वालिफिकेशंस लाइक बीटेक। अगर आप कोई डिप्लोमा कैंडिडेट्स है उसके पास बीटेक है, एमटेक है, डिप्लोमा के बाद उसने किया हुआ है, तो उसको जैसे बीटेक वाले कैंडिडेट्स फील्ड सुपरवाइजर नहीं भर सकते, बीटेक वाले कैंडिडेट फील्ड सुपरवाइजर तभी भर सकते हैं जब उनके पास डिप्लोमा हो, ठीक है। इसी तरीके से डिसिप्लिन देख सकते हैं आप, electrical, electrical power, electrical and electronics, power system engineering, इससे ब्रांच होनी चाहिए। फील्ड एक्सपीरियंस आपके पास 1 ईयर पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस होना चाहिए कंस्ट्रक्शन, टेस्टिंग एंड कमीशनिंग में, तो आपको यहाँ दिया गया है। उसी तरीके से जब बात करते हैं आगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं full time diploma electronics and communication, field supervisor electronics and communication के लिए भी सेम कंडीशन अलाउड है।
फिर उसके बाद देखिए यहाँ पे जो आपका सैलरी रहने वाला है फॉर पोस्ट आईडी नंबर, यानी ये जो पोस्ट आईडी नंबर है ये बीटेक वाले कैंडिडेट्स के लिए, यानी फील्ड इंजीनियर के लिए, उनके लिए जो इनिशियल पेमेंट रहेगा वो थर्टी थाउजेंड का रहने वाला है, प्लस इंडस्ट्रियल डीए मिलेगा, plus H R A plus perk, ठीक है। तो इस तरीके के आपकी जो बीटेक वाले कैंडिडेट्स हैं उनकी सैलरी फोर्टी फाइव प्लस के अराउंड पहुंचेगी या फिफ्टी प्लस के अराउंड पहुंचेगी, ठीक है। ये हो गया। एंड फील्ड सुपरवाइजर वाले जो कैंडिडेट्स होंगे उनके लिए मैं आपके बात, बात कर दूं कि उनका जो सैलरी रहने वाला है देखिए तेईस हज़ार plus industrial D A plus H R A, ये उनको मिलेगा। तो इनकी जो सैलरी रहेगी ये अराउंड रहेगी थर्टी फाइव थाउजेंड के अराउंड, ठीक है। उसी तरीके से चलते हैं आगे हम। H R A as per the location आपको दिया जाता है। P F E S I C के बारे में यहाँ पे लिखा गया है, क्लियरली मेंशन कर दिया गया है। उसके बाद बात करते हैं आगे हम important the engagement of a person purely temporary in nature, contract basis for the period of 24 month till completion of a project when earlier. मैंने एक तो कुछ कह रहे हैं कि आपका चौ-, 24 मंथ का जो कॉन्ट्रैक्ट है, कंप्लीशन ऑफ प्रोजेक्ट हो जाएगा तो आपको उससे पहले आपका टेम्प्रोरी, प्योरली टेम्प्रोरी बेसिस है, ठीक है, तो आपको बाहर भी कर सकते हैं। उसमें करना क्या है, candidate are required to register themselves with national skill registry, N S R पे आपको रजिस्ट्रेशन करना है। फिर उसके बाद रजिस्ट्रेशन करने के बाद N S R registration number to power grid. Further they are required to get following verified in their N S R profile at own cost, अपनी खुद की कॉस्ट से, बिफोर ज्वाइनिंग और थ्री मंथ ऑफ ज्वाइनिंग। माने आप जब ज्वाइन कर लें या बिफोर ज्वाइनिंग थ्री मंथ, माने ज्वाइन करने के तीन मंथ, विद इन थ्री मंथ आपको एन एस आर से अपनी प्रोफाइल को वेरीफाई करवाना रहेगा। फेलिंग, अगर आप फेल होते हैं तो आपकी इंगेजमेंट क्या होगी, जो आपका कॉन्टैक्ट है वो खत्म कर दिया जाएगा। Personal detail like identity, biometric, fingerprints, essential qualification and previous employment and experience information, इन सबको आपको एन एस आर के थ्रू, नेशनल स्किल रजिस्ट्री के थ्रू वेरीफाई करवाना रहता है, ठीक है। तो उसके बाद हम बात, बात करते हैं आगे। सिलेक्शन प्रोसीजर जो रहेगा वो कैसे रहेगा। Selection will be involve interview only on the eligible of shortlisted candidate. How the management, यानी फील्ड इंजीनियर के लिए management reserve to right to raise minimum eligibility standard criteria और conduct screening to restrict the number of candidate called for the personal interview if so required. फिर उसके बाद देखिए screening will be conducted on the elimination purpose only and will not have a weightage of a final merit, ठीक है। उसके बाद the scheme of a test would be as a following. एक घंटे का आपका पेपर रहने वाला, टेक्निकल नॉलेज आपकी पचास रहेगी, उसके बाद एप्टीट्यूड क्वेश्चन रहेंगे पचास पच्चीस, इस तरीके से आपके एमसीक्यू क्वेश्चन इसमें रहने वाले हैं। उसी तरीके से फील्ड सुपरवाइजर के लिए दिया है, selection shall be made on the basis of scrutiny of application with respect to eligibility criteria and desired experience profile and screening test and candidate eligible after security scrutiny. Candidate qualify in the screening test, qualify करना पड़ेगा, empanelled in the order of merit marks के आधार पे। The test will be one hour का होगा आपका, टेक्निकल नॉलेज पचास क्वेश्चन, एप्टीट्यूड टेस्ट होंगे पच्चीस क्वेश्चन, इस तरीके से चार क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे। There will be no negative marking, आपके यहाँ पे कोई निगेटिव मार्किंग रहने वाली नहीं है। पेपर आपका बाइलिंगुअल होगा। और एप्लीकेशन फ़ी की अगर बात कर लें तो यहाँ पे देखिए फील्ड सुपरवाइजर के लिए थ्री हंड्रेड का एंड फील्ड इंजीनियर के लिए चार सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पे रहने वाला है।
इसमें देखिए हाउ टू अप्लाई के बारे में दिया गया है। इस लिंक पे आपको जाना है, इस लिंक का, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डायरेक्टली वहाँ से विजिट कर सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद क्या करना है, कैरियर सेक्शन में जाएंगे, फिर जॉब अपॉर्चुनिटीज़ में जाएंगे, फिर opening and execution and position of all India basis, engagement of experience personnel on of contract basis for the post of field engineer field supervisor, no other mean of application will be accepted, यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया है। आपका फोटो का जो साइज़ रखना है वो पचास के बी रखना है और साइन का साइज़ आपका तीस के बी रखना है। और पीडीएफ फॉर्मेट में डेट ऑफ बर्थ, मैट्रिकुलेशन का सर्टिफिकेट यानी टेंथ का सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है। किस फॉर्मेट में, पीडीएफ फॉर्मेट में, ये बात आप याद रखेंगे। फिर उसी के बाद क्वालिफिकेशन, डिप्लोमा, डिग्री जो कुछ भी हो उसकी मार्कशीट वगैरह, तो उसको मैक्सिमम टेन एम बी में आप अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद देखिए एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, उसको आपको अपलोड करना है, जिसमें start date, end date clearly mention की गई हो एंड आपका डेजिग्नेशन हो एंड पे स्केल हो, ठीक है, and area of experience issued by authority and appropriate of organisation in PDF format, ठीक है। उसके बाद चलिए हम बात करते हैं आगे। तो ये सारे क्राइटेरिया जो भी कास्ट सर्टिफिकेट एंड ऑल, ये सारी चीज़ें आपको फुलफिल करनी है एंड उसको सबमिट करना है, ठीक है। आप उसका प्रिंट आउट रख लेंगे ताकि आपको फ्यू-, फ्यूचर में जब आपकी ज्वाइनिंग हो तो आप एप्लीकेशन फॉर्म को आपको सबमिट करना रहेगा। तो एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी जो मैं आपके सभी के सामने शेयर किया। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो दोस्तों में शेयर करें और इस तरह की अपडेट से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अगर आपका कोई क्वेरी होता है तो कमेंट बॉक्स में हमसे कमेंट बॉक्स में कर, कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद।